बक्सर के मेन रोड स्थित बाबा कॉम्प्लेक्स के समीप लगे ट्रांसफार्मर में अचानक से आग लग गई। आग लगने के बाद उसमें लगातार 10 मिनट तक धमाके होते रहे। आग लगने के कारण इंसुलेटेड वायर भी जल गए। ऐसे में लोगों ने जब यह नज़ारा देखा तो वह जहां थे वहीं रुक गए और उनके बीच अफरा-तफरी का माहौल कायम रहा। बाद में इस घटना की सूचना बिजली कंपनी को दी गई, जिसके बाद इलाके की विद्युत आपूर्ति को बंद किया गया। बावजूद इसके काफ़ी देर तक धमाके होते रहे और लोगों में अफरा-तफरी का माहौल कायम रहा। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार एक के बाद एक धमाके हो रहे हैं और लोग कैसे बचते बचाते वहां से निकल रहे हैं। हालांकि विद्युत आपूर्ति काट देने के बावजूद फिर से विद्युत आपूर्ति कब शुरू की गई, इसका कुछ पता नहीं चल सका। इस मामले में अधिक जानकारी लेने के लिए विद्युत के सहायक अभियंता शिव कुमार को फ़ोन किया गया, लेकिन फ़ोन नहीं लगने से जानकारी नहीं मिल सकी।